जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका शिक्षा कंपटीशन क्लासेस में। दोस्तों आज की इस video में daily GK test series का तीसरा भाग देखेंगे। दोस्तों अगर आपने अभी तक पहला और दूसरा भाग नहीं देखा है तो video के नीचे daily GK test series 2021 के नाम से हमने एक प्लेलिस्ट तैयार कर दी है, तो आप उसको ओपन करेंगे तो सभी video आपको वहां मिल जाएंगे। तो आपको पता ही होगा, सोमवार से शनिवार डेली शाम आठ बजे आपको GK test series का video मिलेगा। तो चलिए अब video शुरू करते हैं। तो आज का पहला क्वेश्चन है, बहुत अच्छा क्वेश्चन है और एग्जाम में पूछा जाता है, संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? ध्यान में रखिएगा, भारत में भी संघात्मक शासन व्यवस्था है। आप एक चीज़ ध्यान में रखिएगा, जब मैं क्वेश्चन पूछता हूँ तो ध्यान से सुना करिए, क्योंकि मैं एक क्वेश्चन से दूसरा क्वेश्चन तैयार करता हूं जो एग्जाम के लिए बहुत ज़रूरी होता है। जैसे संघात्मक शासन व्यवस्था भारत में भी है, इसीलिए क्वेश्चन आपके टेस्ट सीरीज में मैं ऐड किया हूं। तो ये पूछ रहा हूं कि सबसे पहले किस देश ने अपनाया था। चार ऑप्शन है आपके पास, अमेरिका, रूस, कनाडा और नाइजीरिया। ध्यान में रखिएगा, सभी क्वेश्चन में आपको दो से तीन सेकंड का समय मिलेगा, उसी टाइम आपको कमेंट बॉक्स में आंसर बता देना है। तो चलिए कमेंट में बताइए, संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा सी, कनाडा ने। ध्यान में रखना, भारत में भी संघात्मक शासन व्यवस्था ही है। चलें अगला, भारत की संसदीय प्रणाली प्रभावित है, यानी जो भारत में संसदीय प्रणाली चलती है तो वो किस देश से प्रभावित रखती है या किस देश से ताल्लुकात रखती है? तो ऑप्शन है आपके पास इंग्लैंड, यूएसए, जर्मनी, आयरलैंड। तो दूसरे का राइट आंसर हो जाएगा इंग्लैंड। ध्यान में रखिएगा, जिस प्रकार से ब्रिटेन या इंग्लैंड की संसदीय प्रणाली है उसी प्रकार से भारत की भी संसदीय प्रणाली है। चलें तीसरा क्वेश्चन देख लेते हैं, संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई? ठीक है, जैसे आपका पहला क्वेश्चन था जो संघात्मक शासन व्यवस्था थी तो सर्वप्रथम किस देश में अपनाई गई थी, सेम आपका तीसरा क्वेश्चन भी है कि संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में अपनाई गई थी। आपके पास ए, बी, सी और डी, ब्रिटेन, बेल्जियम, फ्रांस और स्विट्जरलैंड, चार ऑप्शन है। कमेंट में बताएं कि राइट आंसर क्या होगा। तो तीसरे का आपका राइट हो जाएगा ए, ब्रिटेन। सर्वप्रथम जो संसदीय प्रणाली अपनाई गई थी तो ब्रिटेन में अपनाई गई थी। ध्यान रखिएगा, पहला, दूसरा और तीसरा तीनों क्वेश्चन जरूरी है। आप ये मत सोच लेना कि विश्व संविधान हम आपको पढ़ाने लगे हैं, विश्व संविधान नहीं पढ़ा रहा हूँ, भारत का ही संविधान पढ़ा रहा हूँ। ये क्वेश्चन इसलिए आ रहे हैं क्योंकि भारत में जो संसदीय व्यवस्था है तो, तो इंग्लैंड द्वारा ली गई है, ठीक है ना। जिस प्रकार से इंग्लैंड की है उसी प्रकार की व्यवस्था यहाँ भी की गई है। चलें अगला, चौथा है, हमारे संविधान के मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित हैं? या क्वेश्चन ऐसा भी पूछ सकता है जो अपने संविधान में मौलिक अधिकार, ध्यान रखिएगा, जो आपको मौलिक अधिकार मिले हैं वो किस देश से लिया गया है, ठीक है ना। एक क्वेश्चन में आपके दो से तीन तरह के बनते हैं। हमारे संविधान में मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित हैं या मूल अधिकार या मौलिक अधिकार किस देश से लिया गया है। आपके पास चार ऑप्शन हैं, अमेरिका, यूके, स्विट्जरलैंड, सोवियत संघ, रूस। बताएं चौथे का राइट आंसर क्या होगा। तो चौथे का राइट आंसर हो जाएगा आपका ए, अमेरिका। ठीक है, आप सबको पता ही होगा कि स्टार्टिंग में जो मौलिक अधिकार थे तो अपने को प्राप्त कितने थे, सात। जितने भी भारत के नागरिक हैं सभी को सात मौलिक अधिकार शुरू में प्राप्त थे, लेकिन वर्तमान में कितने हैं, छः। एक मौलिक अधिकार को समाप्त कर दिया गया, वो कौन सा था, संपत्ति का अधिकार। ये ध्यान में रखना है आपको। स्टार्टिंग में कितने थे, सात, और वर्तमान में कितने हैं, छः। चलें अगला क्वेश्चन देख लेते हैं, पांचवा। भारतीय संविधान की संविधान संशोधन प्रक्रिया किस देश से प्रभावित है? या तो जो भारतीय संविधान में संविधान संशोधन होता है वो किस देश से लिया गया है, ध्यान रखिएगा। ये क्वेश्चन आपका जो लिखा जाता है वो किताबी लैंग्वेज है, और जो एग्जाम में आएगा तो ध्यान रखिएगा वो एग्जामिनर की खुद की लैंग्वेज होगी, हो सकता है जटिल भी हो सरल भी हो, इसीलिए थोड़ा सा हम इसको जटिल ही लिखते हैं जिससे आप उसे पढ़ें और समझें और सरल भाषा में फिर उसको हम कन्वर्ट कर देते हैं। तो क्वेश्चन आपका ये है, साथ अगर सरल शब्दों में कहें कि संविधान संशोधन की जो प्रक्रिया है वो किस देश से लिया गया है। आपको पता ही होगा कि जो संविधान संशोधन है उसका वर्णन अनुच्छेद तीन सौ किस में है, अड़सठ में है। ठीक है, अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ में है संविधान संशोधन प्रक्रिया का वर्णन। तो चलें कमेंट में एक आंसर का जवाब आप लोग ये दे दें कि संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन का वर्णन है। चलें बताएं। इसमें आपका चार ऑप्शन है, कनाडा, ऑस्ट्रेलिया, इटली, दक्षिण अफ्रीका। तो पांचवें का आपका राइट आंसर हो जाएगा डी, दक्षिण अफ्रीका। जो संविधान संशोधन की प्रक्रिया है दक्षिण अफ्रीका से लिया गया है। चलें अगला है, भारतीय संविधान में कितने अध्याय या भाग हैं? या क्वेश्चन आप जो लिखा है किताबी लैंग्वेज, भारतीय संविधान में कितने अध्याय या भाग में विभाजित किया गया है? जो भारत का संविधान है उसको कितने भागों में बांटा गया है, ये आपको बताना है। आपके पास ऑप्शन है सोलह, चौबीस, पच्चीस, बाईस। कमेंट में बताएं इसका राइट आंसर क्या होगा। कल हमने बताया था। तो छठवें का राइट हो जाएगा आपका डी, भारतीय संविधान में कितने भाग हैं, बाईस। चले थोड़ा सा यहाँ पे बेसिक बात कर लेते हैं। देखें, जो संविधान बन के तैयार हुआ था आपका, तो उन्नीस सौ उनचास में बन के तैयार हुआ था। ठीक है, थोड़ा सा समझिए, सुन लीजिए। 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को आंतरिक रूप से संविधान को पारित भी कर दिया गया था और 26 जनवरी 1950 को 26 जनवरी 1950 को संविधान को पूरे देश में लागू कर दिया गया था। उस समय संविधान में क्या क्या था, तो ध्यान में रखना, उस समय संविधान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, ठीक है, आठ अनुसूचियां, बाईस भाग और चौदह भाषा। ये ध्यान रखना। ये कहानी मैं कब की बता रहा हूँ, उन्नीस सौ पचास, जब मूल संविधान तैयार हुआ था। अगर अब बात करें वर्तमान की, तो वर्तमान में क्या है, तो वर्तमान में भी आपके तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद, अनुसूचियां पहले आपकी आठ थीं, अब हो गई हैं बारह। अभी अनुसूची से क्वेश्चन आपके आएंगे। भाग पहले भी आपके बाईस थे और वर्तमान में भी कितने हैं, बाईस हैं। तो भाग आपके बाईस हैं और भाषा आपकी हो गई है अब बाईस। ध्यान में रखिएगा, भाग पहले भी बाईस थे, वर्तमान में भी बाईस हैं और अनुच्छेद पहले भी तीन सौ पंचानवे थे, वर्तमान में भी तीन सौ पंचानवे। तो भाग और भाषा में कोई परिवर्तन नहीं हुआ है। परिवर्तन कहाँ हुआ है, अनुसूचियों में हुआ है। चार जोड़ दी गई है, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं और बारहवीं। क्या है अभी हम आपको आगे डिटेल से बता देंगे। और भाषा भी आपके चौदह से कहाँ पहुँच गई है, बाईस, आठ नई भाषा जोड़ दी गई है। तो समझ गए होंगे। चले आगे देख लेते हैं। संविधान के किस भाग में संविधान संशोधन की प्रक्रिया का उल्लेख किया गया है? अभी हम, हमने आपको ऊपर क्वेश्चन दिया था कि कमेंट में बताएं कि संविधान संशोधन प्रक्रिया का वर्णन किस भाग में है, और यहाँ क्वेश्चन ही आ गया है कि जो संविधान संशोधन प्रक्रिया का वर्णन है तो संविधान के किस भाग में है। भाग तीन, भाग चार, भाग बीस, भाग इक्कीस, बताएं किस भाग में है। चार ऑप्शन है, कमेंट बॉक्स में बताएं। तो सातवें का आपका राइट हो जाएगा सी, भाग बीस। भाग बीस में संविधान संशोधन प्रक्रिया का वर्णन है और अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ, ये ध्यान में रखिएगा। थोड़ा सा कमेंट में आप लोग ये भी बता दीजिएगा कि आप तैयारी काहे की कर रहे हैं, अगर वीडियो देख रहे हैं तो, तो उस हिसाब से क्वेश्चन मैं यहाँ, मैं वहाँ के पुराने क्वेश्चन देख लूँगा और जो क्वेश्चन पूछे गए हैं तो उनको ज़रूर ऐड करूँगा टेस्ट सीरीज की। आप आर्मी की तैयारी कर रहे हैं तो बताएँ, पुलिस की कर रही हैं तो बताएं, एसएससी जीडी की कर रहे हैं तो बताएं, जिसकी भी आप तैयारी कर रहे हैं तो आप कमेंट में बता दीजिएगा। तो उस हिसाब से हम पुराने क्वेश्चन से भी, पुराने जो क्वेश्चन पेपर हैं तो वहाँ से भी जो क्वेश्चन आए हुए हैं तो उनको इस GK test series में ऐड करेंगे। हमने आपको पहले ही कहा था कि आप जिस तरीके से कहेंगे उस हिसाब से इस टेस्ट सीरीज को परिवर्तन कर दिया जाएगा। चलें आठवां देख लेते हैं, संविधान के किस अनुसूची में प्रत्येक प्रत्येक राज्य तथा संघ क्षेत्र के लिए राज्यसभा के स्थानों का आवंटन की सूची है? ध्यान रखिएगा, जरूरी क्वेश्चन है। क्वेश्चन सरल भाषा में समझिए। ये पूछ रहा है किस अनुसूची में राज्यसभा के सीटों का वर्णन है। सरल भाषा में इस क्वेश्चन को ये कह सकते हैं कि किस अनुसूची में राज्यसभा के सीटों का वर्णन है। प्रथम अनुसूची, दूसरी अनुसूची, तीसरी अनुसूची, चौथी अनुसूची। कमेंट में बताएं कि आठवें का राइट आंसर क्या होगा। तो आठवें का आपका हो जाएगा डी, चौथी अनुसूची में आपके राज्यसभा की सीटों का वर्णन है। समझ गए होंगे। सदन जो संसद होते हैं उसके आपके दो सदन हैं, एक आपका राज्यसभा और एक है आपका लोकसभा, ठीक है ना। लोकसभा को निम्न सदन कहा जाता है और राज्यसभा को उच्च सदन कहा जाता है, ठीक है। अब राज्यसभा के सदस्य कैसे पहुंचते हैं, यहाँ पे डायरेक्टली ये है कि राज्यसभा के सदस्य कैसे पहुंचते हैं राज्यसभा तक। तो जो राज्य के प्रत्येक राज्य में जो विधानसभा होती है, क्या होती है आपकी विधानसभा होती है, तो जो विधानसभा के विधायक चुने जाते हैं वही व्यक्ति राज्यसभा के जो सदस्य होते हैं उनका चुनाव करते हैं। ये ध्यान रखिएगा, राज्यों के जो विधानसभा के सदस्य होते हैं वही व्यक्ति राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव करते हैं। एज कितनी होनी चाहिए राज्यसभा के सदस्य बनने की, तो आपकी एज होनी चाहिए जो राज्यसभा का सदस्य बनते हैं तो तीस वर्ष, और लोकसभा के लिए होनी चाहिए पच्चीस वर्ष, और आप जो विधानसभा होता है उसके लिए भी होना चाहिए पच्चीस वर्ष। अच्छे से सुना करिए ध्यान से, जो बेसिक क्वेश्चन है तो साथ में उसको भी बताता जाता हूं। अगर नहीं बन रहा है तो आप कमेंट में भी जो आपका सवाल हो तो आप पूछ सकते हैं, नहीं तो आप इसको नोट कर लिया करें। चलें अगला, वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? चले ऊपर बता चुके हैं, बताएं नौवें का राइट आंसर क्या होगा। वर्तमान में भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं बताएं। आठ, दस, बारह, चौदह, आपके पास चार ऑप्शन है, तो राइट आंसर हो जाएगा आपका बारह। स्टार्टिंग में मूल संविधान में जब 1950 में आपका लागू हुआ था या उन्नीस सौ उनचास में जब तैयार हुआ था तो आठ थी और वर्तमान में कितनी है बारह। चलें अगला वही है, मूल संविधान में कितनी अनुसूचियां थीं, तो आप इसका डायरेक्ट बता सकते हैं, कोई ऑप्शन की जरूरत नहीं है कि दसवें का आपका हो जाएगा ए आठ। चलें किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारत में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई? किस संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारत में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई बताएं। पहला, दूसरा, सातवां, नौवां। वह कौन सा संविधान संशोधन है जिसमें भारत में नौवीं अनुसूची जोड़ी गई? तो आपका इसका राइट आंसर हो जाएगा ग्यारह का ए, पहला। ध्यान में रखिएगा, पहला जो संविधान संशोधन हुआ था उन्नीस सौ इक्यावन में हुआ था और आपकी नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी। नौवीं अनुसूची में है क्या? तो आपके नौवीं अनुसूची में भूमि सुधार का वर्णन है, ये ध्यान रखिएगा। काहे का है? भूमि सुधार का। चलिए बता देते हैं, जो नौवीं अनुसूची जोड़ी गई थी तो उसमें वर्णन था भूमि सुधार का, जो दसवीं जोड़ी गई थी तो उसमें वर्णन था दल बदल का, और जो ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी तो उसमें था पंचायती राज्य का, और जो बारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी तो उसमें नगर निगम का वर्णन था। तो ये आपकी चार नई अनुसूचियां जोड़ी गई हैं, चारों के बारे में हमने बता दिया है। फिर से रिपीट कर देता हूं, जिनको पत, नहीं पता है तो लिख लें। नौवीं जो थी तो उसमें भूमि सुधार का वर्णन है, दसवीं जो है आपकी तो उसमें दल बदल का वर्णन है, ग्यारहवीं में आपके पंचायती राज का वर्णन है और बारहवीं में आपका नगर निकाय या नगर निगम का वर्णन है। ठीक है, चार नई जोड़ी गई हमने बता दिया। चलें बारहवां, तिहत्तरवें संविधान संशोधन अधिनियम द्वारा भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई? तिहत्तर में, ध्यान रखिएगा, वैसे तो डायरेक्टली तिहत्तरवां संविधान संशोधन काहे से ताल्लुकात रखता है, एग्जाम में यही क्वेश्चन पूछा जाता है। और यहाँ एक क्वेश्चन इसमें ऐड हुआ है कि भारतीय संविधान में कौन सी अनुसूची जोड़ी गई, कमेंट में बताएं। आपके पास है ए बी सी डी, नौवीं, दसवीं, ग्यारहवीं, बारहवीं। तो तिहत्तरवें जो तिहत्तरवां संविधान संशोधन हुआ था तो आपका उसमें ग्यारहवीं अनुसूची जोड़ी गई थी और ग्यारहवीं अनुसूची में क्या है? पंचायती राज का वर्णन है। अभी हमने ऊपर बताया आपको कि जो नौवीं है आपका तो इसमें भूमि सुधार का वर्णन है, दसवीं में आपका दल बदल का वर्णन है, ग्यारहवीं में आपका वर्णन है पंचायती राज और बारहवीं में आपका वर्णन नगर निगम का या नगर निकाय। ठीक है, तो ये समझ गए होंगे। और ये किस संविधान संशोधन द्वारा? तो तिहत्तरवें संविधान संशोधन। ध्यान रखिएगा, पंचायती राज से मतलब है, डायरेक्टली एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। चले एक क्वेश्चन का जवाब आप लोग कमेंट में दे दें। पंचायती राज व्यवस्था का पहली बार किस राज्य में लागू किया गया था? पंचायती राज व्यवस्था जो है, तो मैं गांव का नाम नहीं पूछ रहा हूं, आप डायरेक्टली गांव जिले का नाम ना बता के सिर्फ राज्य का नाम बता दें, किस राज्य में लागू किया गया था। कमेंट में थोड़ा सा बताया करें तो हमें भी अच्छा लगता है। चलें तेरहवां देख लेते हैं।
भारतीय संविधान में 22 भाषाओं को राजभाषा का दर्जा प्रदान किया गया है। इन राजभाषाओं का उल्लेख किस अनुसूची में है? ये पूछ रहा है जो भारतीय संविधान है तो वर्तमान में 22 22 भाषाओं का उसमें क्या है, राजभाषाओं का वर्णन है या दर्जा प्रदान किया गया है, उसका उल्लेख किस अनुसूची में है। या जब इस क्वेश्चन को छोटा बनाएगा तो ऐसे बोल देगा कि भाषाओं का वर्णन किस अनुसूची में है। यहाँ तो कम से कम बता दिया है 22, तो एक क्वेश्चन आपका यहीं तैयार हो गया कि कितनी भाषाएं वर्तमान में 22। जब संविधान बना था, मूल संविधान, तो उस तरह उस उस टाइम पे 14 थी भाषा और वर्तमान में कितनी हो गई हैं 22। तो किस अनुसूची में है बताएं, तो भाषा का वर्णन है आपके 8वीं अनुसूची में। ठीक है, 9वीं और 10वीं के बारे में हम आपको बता दिए हैं कि इसमें भूमि सुधार का वर्णन ऊपर क्वेश्चन आ चुका है, 10वीं में दल बदल का, और 7वीं में जो है तो केंद्र और राज्य के बीच के संबंध के बारे में है। 7वीं अनुसूची में काहे का वर्णन है, केंद्र और राज्य के संबंध के बारे में। चल 14, दल बदल का वर्णन किस अनुसूची में है? ये सभी से जितने लोग देख रहे हैं एक एक बच्चे से बनना चाहिए। दल बदल का वर्णन किस अनुसूची में है? 8वीं, 9वीं, 10वीं और 11वीं। तुरंत कमेंट में बताएं कि दल बदल का वर्णन आपके 10वीं अनुसूची में है। ठीक है, आपको पता है। चलें अगला, संविधान की छठी अनुसूची में, संविधान की छठी अनुसूची इनमें से किस राज्य में लागू नहीं होती? ठीक है, एक तो क्वेश्चन ये बन जाएगा आपका कि छठी अनुसूची में काहे का वर्णन है, ठीक ना, बेसिक क्वेश्चन। तो छठी अनुसूची में काहे का वर्णन, एक क्वेश्चन ये बनता है। लेकिन ये पूछ रहा है यहाँ पे कि ये किस राज्य में लागू नहीं करती? असम, मेघालय, त्रिपुरा और मणिपुर, सभी पूर्वोत्तर राज्य हैं। तो बताएं क्या होगा। 15 का राइट हो जाएगा आपका डी। कौन सा हो जाएगा? डी। आज देखिए क्वेश्चन का लेवल थोड़ा सा हाई है, जो आपने दूसरा देखा था तो उसमें थोड़ा सा लो क्वेश्चन थे, तो सभी से बन गए होंगे, लेकिन आज थोड़ा सा हाई है, इस बात को ध्यान में रखिएगा। चलें 16, अब सरल सरल देख लेते हैं कुछ। संविधान सभा द्वारा अंतिम रूप से पारित संविधान में कितने अनुच्छेद तथा अनुसूचियां थीं? ऊपर बता चुके हैं, चार ऑप्शन है आपके पास, ए, बी, सी और डी। देखिए जब कोई चीज़ बताता हूं तो ध्यान से सुना करें, उसी में से आगे क्वेश्चन बन जाते हैं। 378 अनुच्छेद सात अनुसूचियां, 390 अनुच्छेद सात अनुसूचियां, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां, तीन सौ अंठानवे अनुच्छेद आठ अनुसूचियां। तो राइट आंसर हो जाएगा क्या आपका? सी, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां। बता चुके हैं जब संविधान बना था तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां। वर्तमान में भी तीन सौ पंचानवे ही अनुच्छेद हैं और अनुसूचियों की संख्या कितनी हो गई है? बारह।
चलें अगला, वर्तमान समय में भारतीय संविधान की गणना की दृष्टि से कुल कितने अनुच्छेद और अनुसूचियां हैं? कुछ भी आपको नहीं देखना, डायरेक्ट क्लिक कर देना है कि सत्रह का राइट हो जाएगा आपका, कौन सा हो जाएगा बताएं, डी नंबर, सॉरी डी नहीं आपका बी हो जाएगा। सत्रह का हो जाएगा आपका बी, तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां। बता चुके हैं भी, जब संविधान का निर्माण हुआ था तो तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और आठ अनुसूचियां थीं और वर्तमान में तीन सौ पंचानवे अनुच्छेद और बारह अनुसूचियां हैं। चले अठारह, मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? ठीक है, जरूरी क्वेश्चन। मौलिक अधिकार के अंतर्गत कौन सा अनुच्छेद बच्चों के शोषण से संबंधित है? अनुच्छेद सत्रह, अनुच्छेद अठारह, अनुच्छेद तेईस, अनुच्छेद चौबीस। कमेंट में बताएं कि अठारहवें का राइट आंसर क्या होगा। तो हो जाएगा आपका अठारहवें का डी, अनुच्छेद चौबीस। चलें अगला, बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? जरूरी क्वेश्चन, मौलिक कर्तव्य से बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। बयालीसवें संविधान संशोधन द्वारा संविधान के किस अनुच्छेद में मौलिक कर्तव्यों को जोड़ा गया है? अनुच्छेद इक्यावन, अनुच्छेद इक्यावन ए, अनुच्छेद उनतीस बी, अनुच्छेद उनतीस सी। देखिए थोड़ा सा अनुच्छेद का अगर आप बेसिक पढ़ लें, ठीक है ना, आपको हम नीचे प्लेलिस्ट का तो लिस्ट दिए ही हैं तो वहाँ तो ठीक है, उसमें दूसरे नंबर में आप देखेंगे तो संविधान का एक मिल जाएगा, उसमें लगभग हम इकतीस या बत्तीस वीडियो बनाए हैं संविधान से, तो आप देख लीजिएगा, तो वहाँ आपको बेसिक जानकारी संविधान के बारे में मिल जाएगी। दस दस पंद्रह पंद्रह मिनट के सभी वीडियो हैं, तो आप अच्छे से देखें तो दस दिन में आपका कंप्लीट हो जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा आपका इसका बी, अनुच्छेद इक्यावन ए। ठीक है, मौलिक कर्तव्यों की संख्या कितनी है अगर पूछेगा तो आपको बताना है ग्यारह। मौलिक अधिकारों की संख्या कितनी है तो वर्तमान में छः, जब संविधान का निर्माण हुआ था तो सात थी और वर्तमान में कितनी है छः। अच्छे से सुन लें, जरूरी क्वेश्चन है। मौलिक कर्तव्य यहाँ पूछ रहा है तो मौलिक कर्तव्य आपके पास वर्तमान में ग्यारह हैं और इनका वर्णन संविधान के अनुच्छेद इक्यावन ए में है। अगर मौलिक अधिकार पूछेगा तो जब संविधान बना था, ठीक है ना, उस समय सात थे, लेकिन वर्तमान में आपको मौलिक अधिकार कितने प्राप्त हैं? छः, सबको पता होगा। चले अगला, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकारों के ग्राम पंचायत गठन का निर्देश देता है? यह डायरेक्ट क्वेश्चन पूछ सकता है कि ग्राम पंचायत के गठन का वर्णन किस अनुच्छेद में है। जरूरी, सभी एग्जामों के लिए जरूरी है। आप चाहे कांस्टेबल की कर रहे हो, चाहे आर्मी की कर रहे हो, चाहे एसएससी जीडी की कर रहे हो, चाहे बैंकिंग की कर रहे हो, चाहे रेलवे कर रहे हो, बहुत जरूरी क्वेश्चन कि ग्राम पंचायत गठन का वर्णन किस अनुच्छेद में है। इक्यावन, बत्तीस, सैंतीस, चालीस। तो बीस का राइट आंसर हो जाएगा आपका डी, अनुच्छेद चालीस में ग्राम पंचायत के गठन का वर्णन है।
तो कमेंट में बताएं कि 20 में से आपसे कितने बने हैं और कल आपका इसका डेली टेस्ट सीरीज का भाग चौथा आ जाएगा। और अगर आपका कोई सलाह हो या इसमें कुछ परिवर्तन चाहते हो तो उसके बारे में भी कमेंट में बताएं। तब तक के लिए thank you.